जय हिंद दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे और अच्छी तरह से रिपेयरिंग कर रहे होंगे। दोस्तों आज हम जानेंगे डेड हैंडसेट के बारे में। दोस्तों एक हमारे पास एक हैंडसेट था एम टी के सी पी यू का। दोस्तों उसके अंदर प्रॉब्लम सॉफ्टवेयर का था, बट हमको लगा कि इसमें हार्डवेयर प्रॉब्लम है, क्योंकि हमने उसे जब डीसी मशीन से कनेक्ट किया तो उसने कुछ करंट लेकर जीरो जीरो हो जाना। इसका मतलब तो यही होता है कि हमारे सेट में कहीं ना कहीं अभी तो हार्डवेयर का दिक्कत है, पर दोस्तों उसके अंदर सॉफ्टवेयर का दिक्कत था। जब हमने उसकी ईएमएमसी को निकाला और इजी जीटेक बॉक्स से जब हमने जाना कि इसमें ये प्रॉब्लम होने से दोस्तों वो सेट पोर्ट भी नहीं बनाता है, पर प्रॉब्लम उसका ईएमएमसी का ही निकला उसके अंदर, बट वो पोर्ट भी नहीं बना। दोस्तों ऐसा कैसे होता है आप जानेंगे एमटी के सीपीयू के बारे में। चलो दोस्तों एक बार समझ लेते हैं किस तरह से हमने उस फॉल्ट को फाइंड आउट किया था। दोस्तों हम समझते हैं डेड हैंड्स के बारे में। दोस्तों जो आपका डेड हैंडसेट आता है जिसमें आपका एमटी के सीपीयू, उसमें प्रॉब्लम हमने यहाँ पर ये देखा गया था। दोस्तों जैसे हमारे पास सेट, अगर आपके पास कोई सेट डेड आता है एमटी के सीपीयू का, ठीक है, और आपने उसे डीसी मशीन से लगाया, ठीक है, डीसी मशीन से जब हमने उस सेट को लगाया तो उसने जो रीडिंग का कंजप्शन किया, यानी करंट का जो कंजप्शन किया वो आपका था डीसी मशीन पे हमने चार वोल्टेज, ठीक है, और थ्री एम्पेयर सेट किया हुआ था। जब हमने उसके पावर बटन को प्रेस किया, ठीक है, जब हमने उस सेट के पावर बटन को प्रेस किया तो उसने हमारा रीडिंग स्टार्टिंग हमारा रीडिंग हमारा रीडिंग थर्टी से स्टार्ट हुआ, ठीक है, सेवेंटी तक जाने के बाद, सेवेंटी के डायरेक्ट थर्टी से स्टार्ट हुआ, सेवेंटी के जाने के बाद जैसे हमने पावर बटन को छोड़ा तो एक बार इसमें दोनों रीडिंग पर फ्लक्चुएशन होके, ऐसे कि वन टाइम सेवेंटी फिर थर्टी होके फिर जीरो जीरो हो जाना, यानी एक बार उसने सेवेंटी फिर थर्टी दिखा के फिर एक बार जीरो जीरो हो जाना। तो इस तरह से उसमें हो रहा था। तो हमारे हिसाब से इस इन इस केस में अगर हमारा जीरो होता है तो हमने जितना भी अब तक रीड किया है उस कंडीशन में हमारा हार्डवेयर दिक्कत होता है। बट दोस्तों इसमें कुछ अलग था, क्योंकि ईएमएमसी के अंदर एक लॉक लगा हुआ था। दोस्तों ईएमएमसी के अंदर एक लॉक था, वो मैं आपको अभी दिखाऊंगा बॉक्स के द्वारा कि किस लॉक के द्वारा ऐसी कंडीशन में आपका सेट पोर्ट भी नहीं बनाएगा। आपका जो फ़ोन एमटी के फ़ोन जो ऑटो पोर्ट बनाता है, ठीक है, ऑटोमेटिक पोर्ट बना लेता है, ईएमएमसी का कोई प्रॉब्लम होता है तो वहाँ पर वो पोर्ट भी नहीं बना रहा था। और ठीक है दोस्तों, जब हमने ईएमएमसी को प्रोग्रामिंग कर दिया, यानी ईएमएमसी प्रोग्रामिंग कर दिया जब हमने, उसके बाद उसने फिर पोर्ट बनाना स्टार्ट कर दिया। पहले जबकि ये कंडीशन होने पर पोर्ट नहीं बना रहा था, ईएमएमसी के अंदर एक प्रॉब्लम होता है, उस कंडीशन में आपका सेट पोर्ट भी नहीं बनाता। दोस्तों ये हमारा खुद का लाइव प्रैक्टिकल है, एक बार मैं आपको दिखाता हूँ। ईएमएमसी को मैं बॉक्स के अंदर लगा देता हूँ, ठीक है, वो हमारा ये वाला ईएमएमसी है, ठीक है। दोस्तों ये वाला ईएमएमसी में ये दिक्कत था, एक बार हमने इसमें भी ये दिक्कत को सॉल्व किया जो कि आपका टू फाइव फोर है, ये आपका टू टू वन होता है, ठीक है। अब देखो दोस्तों, जो प्रॉब्लम हमने इसको सॉल्व किया था, इसका हमने वीडियो बना के रखा था, इसका हम वीडियो नहीं बना पाए थे, पर दोनों में सेम ही प्रॉब्लम था। उस कंडीशन हमको ईएमसी को चेंज ही करना पड़ा था, बट ये ईएमसी रिपेयर भी हो जाती है, वो भी हम आपको बताएंगे, ठीक है। ईएमसी में अगर देखो यहाँ पर हमने अपना, हमारा ये मोर का एडेप्टर है टू टू वन, यहाँ पर सेट करते हैं इस ईएमसी को, ठीक है। यहाँ पर यहाँ पर हमने इस ईएमसी को सेट कर दिया है। अब ये हमने यहाँ पर इसे कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। दोस्तों आज मैं आपको थोड़ा सा एडवांस बताना चाहता हूँ, क्योंकि शायद किसी भाई के, जो भाई के पास बॉक्स नहीं है तो उनको थोड़ा बहुत समझ में नहीं आएगा, बट सब लोगों को यहाँ पर प्रॉपर तरीके से समझ में आ जाएगा, ठीक है। समझते हैं कि ये, ये ऐसा कौन सा प्रॉब्लम है उस कंडीशन हमारा सेट पोर्ट भी नहीं बनाता। जब हम उस ईएमसी को चेंज कर देते हैं या वो ईएमसी प्रोग्राम हो जाती है, तब उसके बाद ये पोर्ट बनाना स्टार्ट कर देता है। चलो देख लेते हैं एक बार। यहाँ पर हम पावर केबल लगा देते हैं। अब हम चेक करते हैं कि ऐसा प्रॉब्लम होने से हमारा सेट एक्चुअल पोर्ट क्यों नहीं बनाता। दोस्तों को हमको लो वोल्टेज पर डिटेक्ट करवाना पड़ता है। यहाँ पर ये डिटेक्ट नहीं हो रहा है तो यहाँ से हम इसको लो कर लेते हैं वोल्टेज, ठीक है। यहाँ से हम इसको वोल्टेज लो कर लेंगे, 1.8 कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर आप समझेंगे और इस पर चेक ईएमसी पे क्लिक करेंगे। देखो यहाँ पर जो पहले आइडेंटिफाई नहीं हो रहा था, यहाँ पर वो आइडेंटिफाई हो गया है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर दोस्तों हम समझेंगे एक्चुअल इसमें प्रॉब्लम था क्या। दोस्तों जब हमारे पास था तो इसमें देखो यहाँ पर एक एरर आ रहा है ईएमसी, ठीक है, यहाँ पर एक एरर आया। दोस्तों इसका मतलब इसे समझते हैं। तो जैसे आपने समझा ये तो इसका ईएमसी के बारे में है, और इसका ईएमसी का जो मेन जो एरिया है उसका साइज आपका देख सकते हैं बत्तीस जीबी का है, और आपका ये रोम वन रोम टू जो कि आपका यूएफआई के अंदर इसे बोलते हैं हम पार्टीशन वन और पार्टीशन टू, ये आपके चार चार एम बी के हैं, प्लस आपका आर पी एम बी जो कि चार एम बी का है, जो कि आर पी एम बी आपका क्लीन नहीं है, not clean, ठीक है। यहाँ पर समझेंगे इस ईएमसी का राइट प्रोटेक्शन भी ओके है, यानी ऑन नहीं है। दोस्तों यहाँ पर ये देख सकते हैं ईएमसी पासवर्ड लॉक्ड यस। दोस्तों ऐसा होने पर अगर आपकी ईएमसी पासवर्ड लॉक यस ऐसा होने पर दोस्तों आपके फोन का सेट में पोर्ट नहीं बनेगा। दोस्तों जब हमने इस सेट को चेक किया तो यहाँ पर हमको ये यस आया, यानी आपकी ईएमसी के अंदर एक पासवर्ड लगा हुआ था, इसीलिए हमारा सेट पोर्ट नहीं बना रहा था। दोस्तों ऐसा कब होता है, जब आपकी ईएमसी की हेल्थ ज़्यादा खराब हो जाती है तो उस कंडीशन में आपका ये लॉक लग जाता है, या तो ये कंपनी से ही मैन्युफैक्चरिंग होके आता है, ठीक है।
दोस्तों जो हमारी ईएमसी में लॉक लगा हुआ था उसको हमने हटाने का कोशिश किया। दोस्तों ये फंक्शन हमारे ईजीटेक टूल के अंदर, बॉक्स के अंदर ये है। जैसे हमने ईजीटेक टूल को ओपन किया तो यहाँ पर ईएमसी के पासवर्ड को हटाने का एक ऑप्शन है। दोस्तों यहाँ पर फिर से हम आइडेंटिफाई करेंगे, ठीक है, फिर हम चेक करते हैं। दोस्तों यहाँ भी हम सेम वोल्टेज अप्लाई करेंगे 1.8, उसके बाद डिटेक्ट करेंगे। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हमारा ईएमएमसी डिटेक्ट हो गया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ भी सेम है, यानी ईएमएमसी पासवर्ड लॉक। ऐसा होने से आपका सेट पोर्ट भी नहीं बनाता। दोस्तों इसको हमने रिमूव करने का कोशिश किया अपने बॉक्स के द्वारा। ये दोस्तों हमारे में ईएमएमसी का पासवर्ड हटाने के लिए आप एडवांस टैब में जाएंगे, यहाँ पर आप एडवांस टैब बार में जाएंगे, उसके बाद हम इसके पासवर्ड को वहाँ से इरेज भी कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे कॉर्नर में दिख रहा होगा कि आप यहाँ से ईएमएमसी के पासवर्ड, जो भी आपकी ईएमएमसी पासवर्ड लग गया है या लगा हुआ है तो आप उसे यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। दोस्तों जब हमने इस टैब को अप्लाई किया तो यहाँ पर जब हमने इस पर क्लिक किया, फिर चेक करते कि हमारा ईएमएमसी से पासवर्ड हटता है। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद इसने एक येस मांगा कि आप करना चाहते कि नहीं, मैंने येस करना चाहते हैं। जैसे हमने इस टैब बार पे क्लिक किया तो यहाँ पर हमको फेलियर लिखा गया कि आप इसकी ईएमएमसी के पासवर्ड को रिमूव नहीं कर सकते, ठीक है, आप यहाँ पर इस पासवर्ड को रिमूव नहीं कर सकते। दोस्तों इसका मतलब ईएमएमसी हमारा परमानेंट डैमेज हो चुका था। जिन ईएमएमसी का पासवर्ड रिमूव हो जाता है उस ईएमएमसी को आप फिर से यूज कर सकते हैं। दोस्तों इसका मतलब यहाँ पर हमने एक बार फिर ट्राई किया, फिर भी शायद आप इस बार फिर ट्राई करने के बाद भी सेम कंडीशन। दोस्तों इसका मतलब ये था ईएमएमसी परमानेंट डेड हो चुका था। उसके बाद फिर हमने ईएमएमसी का चेंज किया इस ईएमएमसी। दोस्तों इस ईएमएमसी का, इस ईएमएमसी का बैकअप ऑलरेडी आ रहा था, इसका बैकअप हम ले चुके थे। अब सीधा इस ईएमएमसी को हमको डायरेक्ट चेंज करना था। दोस्तों जो ईएमएमसी, दोस्तों अगर किसी भाई को online class करना है तो दोस्तों online class कर सकते हैं। हमारा क्लास स्टार्ट हो गया है पंद्रह तारीख से, ठीक है दोस्तों। अब हम जो सेट हमारा था उसकी ईएमएमसी को जब हमने चेंज किया तो ये प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हो गया था, सेट हमारा पोर्ट बनाना भी स्टार्ट कर दिया। दोस्तों वो हमारा एम आई का सिक्स मॉडल था जिसमें कि ये प्रॉब्लम आया था। दोस्तों जब आप देख सकते हैं जब हमने इसकी ईएमएमसी को चेंज किया, दोस्तों ये ईएमएमसी हमने एक रेडमी सिक्स ए में से निकाला था। ये दोस्तों ये सिक्स है और जिसमें से हमने निकाला था वो हमारा रेडमी सिक्स में से एक ईएमएमसी को निकाल के दोस्तों इसमें लगाया था। दोस्तों ये ईएमएमसी हमारा ख़राब हो गया था, यहाँ से हमने रेडमी सिक्स ए में से निकाला और सिक्स में लगाया था। दोस्तों यहाँ पर एस के एन एक्स एम था, लगा के सेट को चालू किया। दोस्तों हमारा सेट यहाँ पर कंप्लीटली ऑन हो गया है। दोस्तों इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।